हमने आतंगवयों को गर में गुश कर मारा चोट उधर पड़ी और पीड़ा यहां पर हुई आसू यहां बहने लगे भारत ने पाकिस्तान की धंके से डरने की नीती को छोड़ दिया यह ठीक किया ने मैंने गौना आये दिन हमारे पाद नुकलियर बटन है नुकलियर बटन है यही कहते थे हमारे अख़बार वाले भी लिखते थे पाकिस्तान के पाद भी नुकलियर है तो हमारे पाद क्या है यह दिवाली के लिए रखाए गया यह क्या तरीका है भाई यह भैनो हमने आत्लंकियों के मन में डर पैदा किया यह ठीक किया कर नहीं किया वरना आए दिन इंदुताई में धमाके करते रहते थे कभी अज्मेर में धमाका कभी समझोता है एक्सप्रेस में धमाका, कभी मुंबई में धमाका, कभी हैदराबाद में धमाका, कभी काशी में, कभी अयोध्या में, कभी जम्मु में, पांच साल से सब बंद है न, है कि नहीं, ये पुलिस वाले तो वही है, पुलिस वाले तो वही है, ये बंद क्यों हु क्या कारण है बंद हुआ क्या कारण है बंद हुआ दोस्तों अरे मोधी कारण नहीं है यह आपके वोट की ताकत है कि मोधी यह करबा रहा है भाईयों बैनों हमने पाकिस्तान की सारी हेकड़ी निकाल दी उसे कटोरा लेकर दुनिया भर में गुमने के लिए मैंने मजबूर कर दिया है दोस्तों ठीक किया अगर ने किया ठीक किया अगर ने किया आप खुश है आप क्या जिर्वाद है ना आप बाद पांच साल मुझे मुझे मुखा दीजिए फिर देखे आपको लगता है ठीक किया लेकिन कॉंग्रेज और उसके महा मिलावटी लोग है उनको लगता है ठीक नहीं किया उनका कहना है आतंगबाद रास की रक्षा ये मुद्दा ही नहीं है अरे मेरे वीर बेटे तिरंगा लपेट करके घर आ रहे हैं और तुम कह रहे हैं मुद्दा नहीं है कब तक कब तक मैं देश के वीर बेटों को मनने दूँगा ये मुद्दा है कॉंग्रेज के नामदार कहते हैं कि मोदी को भारत के शौरिय की बात नहीं करनी चाहिए क्यों भाई तो क्या मैं या बजन मनली चलाने आया हूँ गया क्या ख़री कह आई ये क्या आपको पता है कि कॉंग्रेजर्स अरश क्यों कह रही है साथ क्यों इसके पीछे एक पुरा इतिहात है जिसका अहम सेल्चर ये बाड मेर रहा है राजस्तान रहा है यहां की वीर माताएं रही है यहां अनेक पूर्व सहिनिक हैं जिन्होंने 1971 की लड़ाई में हिस्सा लिया था तब हमारे सहिनिकों के सहौरिय के कारण पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा हमारे कबजे में आया था 90,000 पाक सहिनिक हमारे कबजे में थे सहाथ लेकिन उसके बडले में हमने शिमला में जाकर क्या किया सरकार ने टेबल पर सब गवाँ दिया जो जवान जीत करके लाए थे दुनिया बर से जो दबाओ भारत पर पड़ा और सरकार ऐसी काम गई कि उन्होंने हस्ता धर करकर के मामला पूरा कर दिया अगर उस समय मोदी होता तो नब्वे हजार साइनिक भी वापस कर दिये और हमारी जमीन जो लाए थे जवान वो भी वापस कर दी भाई और बेनों वो सुनहरा मोका था उस नब्वे हजार युद्ध कहदियों के बदले में जम्मु कश्मीर की समस्या को हल करना गुष पेट की समस्या को हमेशा के लिए हल करना भारत के हाथ में तुरुप का पत्ता था भाई लेकिन मोका गवा दिया परिणाम पूरा भारता बुगत रहा है वहीं आज की सिती देखिये साथियों भारत में बिना युद्ध के पाकिस्तान की सीमा के भीतर गुषकर आतंगवादियों को धेर कर भी आएगी और पाकिस्तान पूरी दुनिया में रो रहा है पूरी दुनिया भारत के साथ है आज और ये होती है दम्लारी जरकार